हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल जयंती प्रसाद खाम्बी में। फिर से नई वीडियो लेकर आपके सामने। मेरी एक वीडियो बनाने का उद्देश्य केवल इतना है कि जो बच्चे अपने माता-पिता का सम्मान नहीं करते हैं, उनकी कोई उसका ध्यान नहीं रखते हैं, ऐसे बच्चों से मैं कहना चाहता हूँ कि वो अपने माता-पिता का सम्मान करें। सुनने में भी आता है, सुना भी है, पढ़ा भी है कि बच्चे अपने माता-पिता को वृद्धाश्रम में छोड़कर आ जाते हैं। क्या वृद्धाश्रम में छोड़कर आना उनका यह उचित कहा जा सकता है? समाज की दृष्टि से, किसी की भी दृष्टि से यह उचित नहीं कहा जा सकता। माता-पिता हमें बचपन से अब तक इतना प्यार देते हैं और हमेशा वो देते ही रहेंगे, लेकिन जो बच्चे हैं वो माता-पिता को वो सम्मान, वो प्यार नहीं देते। देखा है आपने कि माता-पिता अपने बच्चों की हर जिद को पूरा करते हैं, चाहे वो जिद कैसी भी है, यदि पूरी करने लायक है तो उसे ज़रूर करते हैं। लेकिन माता-पिता की एक ही इच्छा होती है कि वो अपने परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ अपना जीवन यापन करें, जब तक जिएं अपने परिवार के साथ रहें। बच्चों का भी कर्तव्य बनता है कि वो भी अपने माता-पिता का सम्मान करें, जब तक जिएं उनका ध्यान रखें। एक संस्कृत में एक श्लोक है कि बच्चे के जन्म के समय माता-पिता जिस दुख को सहन करते हैं, यदि हम उसका बदला सौ वर्षों में भी चुकाएं तो भी उसके बदले को हम चुका नहीं सकते हैं। यानी कि माता-पिता का हम पर इतना बड़ा कर्ज होता है, यदि हम सौ वर्ष तक उनकी, उनका ख्याल रखें, उनका पल पल का ध्यान रखें, तो भी हम उसका कर्ज हम चुका नहीं सकते। तो आज की मेरी वीडियो बनाने का एक मेन उद्देश्य यही है कि बच्चे अपने माता-पिता, अपने परिवार को पूरा सपोर्ट करें और उनका सम्मान करें, उनका ध्यान रखें, ताकि उन्हें ये ना लगे कि अब हमारे बच्चे बड़े हो गए हैं। तो एक बार मैं सबसे नम्र निवेदन करता हूँ कि सभी, उसकी दृष्टि में मैं खुद भी आता हूँ, सभी अपने माता-पिता का सम्मान करें, उनका ध्यान रखें और जब तक जिएं वो तब तक उनके साथ रहें। जय हिंद, जय भारत।